अथ श्रीयोगवासिष्ठे निर्वाणप्रकरणस्य पूर्वार्धे त्रिंशः सर्गः। ईश्वर उवाच। एवं सर्वमिदं विश्वं परमात्मैव केवलम् ब्रह्मैव परमाकाशमेष देवः परः स्मृतः। तदेतत्पूजनं श्रेयस्तस्मात् सर्वमवाप्यते। तदेव सर्गभूः सर्वमिदं तस्मिन् व्यवस्थितम्। अकृत्रिममनाद्यन्तमद्वितीयमखण्डितम्। अबहिः साधनासाध्यं सुखं तस्मादवाप्यते। प्रबुद्धस्त्वं मुनिश्रेष्ठ तेनेदं तव कथ्यते। नातिदेवार्चने योग्यः पुष्पधूपचयो महान्। अभ्युत्पन्नधियो ये हि बालपेलवचेतसः। कृत्रिमार्चामयं तेषां देवार्चनमुदाहृतम्। शमबोधाद्यभावे हि पुष्पाद्यैर्वार्चयन्ति हि। मिथ्यैव कल्पितैरेवमाकारे कल्पितात्मके। स्वसङ्कल्पकृतैः कृत्वा क्रमैरर्चनमादृताः। बालाः सन्तोषमायान्ति पुष्पधूपलवार्चनैः। स्वसङ्कल्पकृतैरर्थैः कृत्वा देवार्चनं मुधा। यतः कुतश्चिन्मिथ्यात्म फलमात्रं नयन्ति ते। पुष्पधूपार्चनं ब्रह्मन् कल्पितं बालबुद्धिषु। यत्स्याद्भवादृशां योग्यमर्चनं तद्वदाम्यहम्। अस्मदादिस्त्वसौ कश्चिद्देवो मतिमताम्बर। देवस्त्रिभुवनाधारः परमात्मैव नेतरत्।
शिवः सर्वपदातीतः सर्वसङ्कल्पनातिगः। सर्वसङ्कल्पवलितो न सर्वो न च सर्वकः। दिक्कालाद्यनवच्छिन्नः सर्वारम्भप्रकाशकृत्। चिन्मात्रमूर्तिरमलो देव इत्युच्यते मुने। संवित् सर्वकलातीता सर्वभावान्तरस्थिता। सर्वसत्ताप्रदा देवी सर्वसत्तापहारिणी। ब्रह्म ब्रह्मन् सदसतोर्मध्यं तद्देव उच्यते। परमात्मपराभिख्यं तत्सदोम् इत्युदाहृतम्। महासत्ता स्वभावेन सर्वत्र समतां गतम्। महाचिदिति सम्प्रोक्तम् परमार्थ इति श्रुतम्। स्थितं सर्वत्र सर्वं तु लतास्वन्तर्यथा रसः। सत्ता सामान्यरूपेण महासत्तात्मनापि च। यच्चित्तत्त्वमरुन्धत्या यच्चित्तत्त्वं तवानघ। यच्चित्तत्त्वं च पार्वत्या यच्चित्तत्त्वं गणेषु च। चित्तत्त्वं यन्ममेदं च चित्तत्त्वं यज्जगत्त्रये। तद्देव इति तत्त्वज्ञा विदुरुत्तमबुद्धयः। पादपाण्यादिमानन्यो यो वा देवः प्रकल्प्यते। संविन्मात्रादृते ब्रह्मन् किं सारः किल कथ्यताम्। चिन्मात्रमेव संसारसारः सकलसारताम्। गतः स देवः सर्वोऽहं तस्मात् सर्वमवाप्यते।
न स दूरे स्थितो ब्रह्मन् न दुष्प्रापः स कस्यचित्। संस्थितः स सदा देहे सर्वत्रैव च खे तथा। स करोति स चाश्नाति स बिभर्ति प्रयाति च। स निःश्वसिति संवेत्ता सोऽङ्गान्यङ्गानि वेत्ति च। सोऽस्यां विचित्रचेष्टायां प्रकाशिन्यां च तद्वशात्। तत्स्वरूपनिबद्धायां पुर्यामास्ते मुनीश्वर। शरीरावसथायां च चलायां तत्प्रसादतः। सोऽस्यां गहनकोशायां हृद्गुहायां गुहेश्वरः। मनः षष्ठेन्द्रियाचारसत्तातीतामलात्मनः। तस्य संव्यवहारार्थं संज्ञा चिदिति कल्पिता। स एष चिन्मयः सूक्ष्मः सर्वव्यापी निरञ्जनः। इमं भास्वरमाभासं करोति न करोति च। सा चिदत्यन्तविमला जगदर्थं जगत्क्रियाम्। इमां रञ्जयति प्राज्ञ रसेनेव मधुर्लताम्। चारवो ये चमत्काराश्चितश्चिति यथास्थितम्। चमत्कुर्वन्ति किल ते तेन केचिन्नभोऽभिधाः। केचिज्जीवाभिधानाश्च केचिच्चित्ताभिधानकाः। केचित् कलाभिधानाश्च केचिद्देशाभिधानकाः। केचित् क्रियाभिधानाश्च केचिद्द्रव्याभिधानकाः। केचिद्भावविकारादिजात्यौचित्याभिधानकाः। केचित् केचिच्छैलतमोभिधाः। अर्केन्द्राद्याभिधाः केचित् केचिद्यक्षाभिधानकाः। निरिच्छस्वस्वभावेन वसन्तेन यथाङ्कुरः। तन्यते तद्वदेवेयं जगल्लक्ष्मीश्चिदात्मना। चिदेवासु समग्रासु सर्वदैवैकिकैव हि। त्रैलोक्याम्भोधिसंस्थासु शरीरजलजालिका। शरीरपङ्कजभ्रान्त मनोभ्रमरसम्भृताम् आस्वादयति सङ्कल्प मधुसत्तां चिदीश्वरी। ससुरासुरगन्धर्वं सशैलार्णवकं जगत् चितिस्थितं प्रवहति जलावर्ते जलं यथा। बन्धचित्तमयाचारचारुचञ्चुरचक्रिकं संसारचक्रं चिच्चक्रे भ्राम्यति भ्रमभाजनम्। चिच्चतुर्भुजरूपेण जघानासुरमण्डलम् कालो जलदखण्डेन सायुधेन यथातपम्। चित्त्रिनेत्रतया ब्रह्मन् वृषशीतांशुचिह्नया गौरी कमलिनी वक्त्र पद्मषट्पदतां गता। विष्णोः पद्मालितामेत्य चिद्ध्यानाधीनमानसा त्रयी नलिन्याः सरसीं धत्ते पैतामहीं स्थितिम्। चितो ब्रह्मन् विचित्राणि शरीराणीह भूरिशः। पत्राणीव तरोर्हेम्नि केयूरादिक्रियेव च। चित्समस्तसुरानीकपरिवन्दितपादया। त्रैलोक्यचूडामणितां धत्ते वासवलीलया।
चित्सुभास्वरतामेत्य त्रैलोक्योदरडम्बरे। पतत्युदेति संयाति स्वात्मन्येवाब्धिवारिवत्। चिच्चन्द्रिका चतुर्दिक्षु अबभासं वितन्वति। विकासयति निःशेष भूतसत्ता कुमुद्वतीम्। चिद्दर्पणमहालक्ष्मीस्त्रिजगत्प्रतिबिम्बितम्। गृह्णात्यनुग्रहेणान्तः स्वगर्भमिव गर्भिणी। चिच्चतुर्दशभूतानां मण्डलानि महान्ति च। भूतीकरोति वारिश्रीः समुद्रस्वमिवाम्बुधिः। विचित्रालोककुसुमा घनसङ्कल्पपल्लवा। व्योमकेदारिकारूढा सत्तौघफलशालिनी। जीवजालरजः पुञ्जवासनारसरञ्जिता। संवेदनत्वग्वलिता चित्तेहाकलिकाकुला। अतीतासङ्ख्यत्रिजगत्केसरोज्ज्वलरूपिणी। अनारतस्पन्दमहाविलासोल्लासहासिनी। सर्वर्तुपर्वपरुषा जडशैलादिगुल्मका। विग्रहग्रन्थिवलिता मूलाग्रपरिवर्तिता। चिल्लतेयं विकसिता पेलबं सदसद्वपुः। विचित्रं दृश्यकुसुमं परामर्शासहं बहु। अनयेह हि सर्वत्र छायाच्छमिव जन्यते। मन्यते तन्यते वस्तु गीयते क्रियतेऽपि च। महाचितानया नित्यं भासन्ते भास्करादयः।
देहाः स्वदन्ते च मिथस्तत्सच्चिज्जडबिभ्रमैः। चिता चावर्तवर्तिन्या सिद्धान्येव प्रनृत्यते। जगज्जालरजोलेखा तत्सत्ता दृश्यदेहिनी। चित्सर्वं जगदारम्भमिमं प्रकटयत्यलम्। त्रैलोक्यदीपकशिखादीपो वर्णाश्रयं यथा। चिच्चन्द्रबिम्बे विमले शशवत्प्राप्य सङ्गमम् सर्वत्र लक्ष्यतामेति पदार्थश्रीर्जगद्गता। चिद्रसायनसेकेन पदार्थपटलावली रूपमेति फलं चैव प्रावृट्सिक्तेव सल्लता। चिच्छाययैव सर्वस्य जाड्यं सम्यगुदेति च। सर्वस्यास्य शरीरस्य गृहस्येव तमस्त्विह। चिच्चमत्कृतयो देहे न भवेयुरिमा यदि। त्रैलोक्यदेहास्त्यक्त्वैते न स्पृशेयुः किलाकृतिम्। चिदाकाशप्रकाशेऽस्मिन् सङ्कल्पशिशुधारिणी क्रियाकुलवधूर्देहगृहे स्फुरति चञ्चला। चिदालोकं विना कस्य रसनाग्रे स्फुरन्नपि कथं कदा प्रकटतामेति दृष्टः क्व वा रसः। शृण्वङ्ग स्वाङ्गशाखोऽपि कुन्तलालिलतोऽप्यलम्। चिन्मज्जनं विना देहवृक्षः क इव राजते। वर्धते विलुठत्यत्ति चिच्चराचरकारिणी। चिदेवास्तीतरन्नास्ति चिन्मात्रमिदमुत्थितम्। श्रीवसिष्ठ उवाच। इत्युक्तवांस्तदा त्र्यक्षः सुधांशुस्वच्छया गिरा। पुनः पृष्टो मया राम सुधांशु स्वच्छया गिरा। यदि सर्वगता देव चिदस्त्येका तदात्मकः। तदयं चावनिस्फारमयान्धेव न चेतति। अयं चित्वान् पुरा भूत्वा चिद्धीनः सम्प्रतिष्ठितः। इतीयं कल्पना लोके प्रत्यक्षानुभवा कथम्। ईश्वर उवाच। शृण्वेतदखिलं ब्रह्मन् यदा पृष्टं वदामि ते। महानयं त्वया प्रश्नः कृतो ब्रह्मविदाम्बर। चिदस्ति हि शरीरेह सर्वभूतमयात्मिका। चलोन्मुखात्मिकैका तु निर्विकल्पा परा स्मृता। सङ्कल्पबुद्धा सैवान्तः स्वयमन्येव संस्थिता। सङ्कल्पितेतरवरा दौःशील्यं स्त्री यथा गता। स एव हि पुमान् कोपाद्यथेहान्य इव क्षणात्। भवत्येवं विकल्पाङ्का चित्स्वरूपान्यतां गता। विकल्पकल्पिता ब्रह्मंश्चित्स्वरूप परिच्युता। जाड्यं क्रमाद्भावयन्ति प्रयाति कलनापदम्। चित्स्वयं चेत्यतामेति साकाशपरमाणुताम्। शब्दबीजात्मिकां पश्चाद् वाततन्मात्रगामिनी।
तन्मात्रवलिता क्रमात्। जीवो भूत्वा भवत्याशु बुद्धिः पश्चादहं मनः। मनस्त्वं समुपायाता संसारमवलम्बते। चण्डालोऽस्मीति मननाच्चण्डालत्वमिव द्विजः। सङ्कल्पिता प्रबोधेन जाड्या विश्वप्रबोधिनी। शबलं रूपमासाद्य सङ्कल्पाद्यात्यनारतम्। अनन्तसङ्कल्पमयी जाड्यसङ्कल्पपीवरा। चिज्जाड्यान्मोदमायाति पयः पाषाणतामिव। ततश्चित्तं मनोमोहो मायेति विहिताभिधा। जाड्यं निपुणमाश्रित्य संसारे जायते मुने। मोहमान्द्यमुपायाता तृष्णा निगडपीडिता। कामक्रोधभयोपेता भावाभावातिपातिनी। त्यक्तानन्तनिजा भोगा व्यवच्छेदविकारिणी। दुःखदावानलातप्ता शोका शिवकृशाशया। इयमस्मीति भावेन शून्येन विकलीकृता। देहमात्र गृहीतास्था परं दैन्यमुपागता। मग्ना मोहमहापङ्के जीर्णेव वनदन्तिनी। भावाभावलता दोला परिलोलशरीरका। असारा पारसंसारविकारव्यवहारिणी। तापोपतप्तहृदया रागतेजोऽनुरञ्जिता। निजयूथपरिभ्रष्टा मृगीवावशतां गता। आविर्भावोदिताकारा तिरोभावेऽस्तमागता। स्वसङ्कल्पोपयातासु भीता सम्भ्रमदृष्टिषु पलायते वाश्वन्यासु बेतालेष्विव बालिका। उष्ट्रीव मधुरं बिन्दुं वाञ्छते भावितं सुखम्। अवान्तरपरिभ्रष्टा दोषाद्दोषं पतत्यधः। परं वैषम्यमायाति सङ्कटात् सङ्कटं गता। दुःखाद्दुःखं निपतिता विपदो विपदि स्थिता। नानानर्थगणोपेता चेष्टा परवशाशया। कष्टात् कष्टमनुप्राप्ता परितापानुतापिनी। क्रमादावद्धवैदग्ध्याद्वैदग्ध्याङ्गमुपागता। विचित्रबन्धनिर्माणपराक्रमपदं गता। सर्वतः शङ्कते भीता प्राणात्ययमुपागता। क्षीणतो येव शफरी विवर्तनपरायणा। बाल्ये विवश सर्वार्था यौवने चिन्तयावृता। वार्धकेऽप्यतिदुःखार्ता मृता कर्मवशीकृता। जायते स्वर्गनगरे नागी पातालकोटरे। आसुरी दैत्यविवरे नरस्त्री वसुधातले। राक्षसी राक्षसाधारे वानरी वनकोटरे। सिंही गिरीन्द्रशिखरे किन्नरी कुलपर्वते।
विद्याधरी देवगिरौ व्याली च वनगर्तके। लतातरौ खगीनीडे वीरुत्सानौ वने मृगी। शेते नारायणोऽम्भोधौ ध्यानी ब्रह्मपुरेऽब्जजः। कान्तागतो हरः शैले स्वर्गे सुरवरो हरिः। दिनं करोति तीक्ष्णांशुर्वर्षत्यम्बुधरो जलम्। करोति श्वसनं संवित् सपर्वतमहोदधिम्। ऋतुचक्रं प्रवहति सहसा कालमण्डलम्। दिनरात्रितयोपैति तेजस्तिमिरतां क्रमात्। क्वचिद्बीजरसोल्लासात् क्वचित् पाषाणमौनिनी। क्वचिन्नदी रसवती क्वचित् कुमुदविस्तृतिः। क्वचित् फलावलीपाकैः क्वचित् काष्ठानलादिभिः। क्वचिच्छैत्य हिमद्वारि क्वचित् खादि न किञ्चन। क्वचिदुज्ज्वलिताकारा क्वचित् कष्टाशिला क्वचित् क्वचिन्नीलाथ हरिता क्वचिदग्निः क्वचिन्मही। सर्वात्मत्वात् सर्वगत्वात् सर्वशक्तित्वयोगतः। सर्वत्वादेवं रूपैव खादप्यच्छैव सा परा। चिच्चिनोति यथात्मानं येन यत्र यदा यदा। तत्तथानुभवत्यम्बु स्पन्दाद्वीच्यादितां यथा। हंसी क्रौञ्ची बकी काकी सारसी तुरगी ब्रिकी। बकी बलाका हरिणी वानरी किन्नरी शुनी।
वटिका पिङ्गली शाली मक्षिका भ्रमरी शुकी। धीः श्रीर्हि प्रीतिरतिश्च शम्बरी शर्वरी शशी। एतास्वन्यासु चान्यासु परिभ्रमति योनिषु। विवर्तमानसंसारे जलावर्ते तृणं यथा। बिभेत्यथ स्वसङ्कल्पात् स्वशब्दादिव गर्दभे। नानया सदृगन्यास्ति मुग्धा बालाचलावला। एषा सा कथिता तुभ्यं जीवशक्तिर्महामुने। प्राकृताचारविवशा वराकी पशुधर्मिणी। कर्मात्मेत्यभिधां प्राप्ता शोच्यास्य परमात्मनः। अनन्तं दुःखबहुलं स्वयं बिभ्रममाश्रिता। असदेवानयाक्रान्तं विनाशि सहजं मलं। तण्डुलेनेव कञ्चूक मनन्यया व्यवस्थितम्। अनन्तविभवभ्रष्टा दौर्भाग्यपरितापिनी। शोचन्ती प्राप्य जीवत्वं भर्तृहीनेव नायिका। जडगतेरवलोकय शक्तताम् निजपदस्मरणेन विनेहचित्। व्रजति कष्टमधः पतनाय या यदरघट्टघटी घनपीठवत्। इत्यार्षे श्रीवासिष्ठमहारामायणे वाल्मीकीये देवदूतोक्तमोक्षोपायेषु निर्वाणप्रकरणे पूर्वार्धे शिवपूजोपाख्याने चैत्योन्मुख चिद्विचारो नाम त्रिंशः सर्गः।
अब श्री Yoga Vasistha महारामायण के निर्वाण प्रकरण के पूर्वार्ध के तीसवें सर्ग में चेतन परमात्मा ही सर्वत्र व्यापक है। चेतन परमात्मा की सर्वात्मकता का निरूपण किया गया है। श्री महादेव जी ने कहा, ब्रह्मन, इस रीति से यह समस्त संसार एकमात्र परमात्मा स्वरूप ही है। ब्रह्म ही परम आकाश है और यही सबसे बड़ा देव कहा गया है। इस परम देव का पूजन सबसे अधिक कल्याणकर है। उसी से सब कुछ प्राप्त होता है। वही समस्त जगत सृष्टि के आरोप का अधिष्ठान है और उसी में यह सब व्यवस्थित है। स्वाभाविक आदि अंत से रहित अद्वितीय अखंड नित्य परमानंद उसी एकमात्र देव के अर्चन से प्राप्त होता है। वह सच्चिदानंद कल्याण स्वरूप शिव समस्त गुणों से अतीत और संपूर्ण संकल्पों से रहित है। हे मुने, देश और काल आदि परिच्छेदों से रहित समस्त संसार का प्रकाश करने वाला विशुद्ध सच्चिदानंद परमात्मा ही देव कहा जाता है। एको देवः सर्वभूतेषु गूढः सर्वव्यापी सर्वभूतान्तरात्मा कर्माध्यक्षः सर्वभूताधिवासः साक्षी चेता केवलो निर्गुणश्च। वही परब्रह्म परमात्मा ओम तत् सत इन नामों से भी कहा गया है। ओम तत्सदिति निर्देशो ब्रह्मणस्त्रिविधः स्मृतः ब्राह्मणास्तेन वेदाश्च यज्ञाश्च विहिताः पुरा। और वह ब्रह्म स्वभावतः महान, ध्रुव और सत्य स्वरूप है। सर्वत्र समभाव से व्यापक है। वही महान चेतन और परमार्थ स्वरूप कहा जाता है।
हे पाप शून्य मुने, अरुंधति का और आपका जो चैतन्य तत्व है एवं पार्वती जी का और मेरा और मेरे गणों का जो चैतन्य तत्व है तथा जो चैतन्य तत्व तीनों जगत में परिपूर्ण है, उत्तम मति तत्वज्ञ लोग उसे ही परम देव और परमात्मा समझते हैं। एकमात्र चिन्मय परमात्मा ही इस दृश्य संसार का सार है। इसलिए सकल सारभूत वस्तुओं की भी सार रूपता को प्राप्त हुआ वह सर्वरूप परमदेव परमात्मा मैं हूँ। हे ब्रह्मन, वह परमात्मा सर्वव्यापी होने से किसी के लिए भी दूर नहीं है, अतः वह किसी के लिए भी दुष्प्राप्य नहीं है। वह शरीर के बाहर और भीतर एवं सर्वत्र स्थित स्थित है। वही यह परमात्मा चिन्मय, सूक्ष्म, सर्वव्यापी और माया रहित है। देव, दानव और गंधर्वों तथा पर्वत, समुद्र आदि से युक्त यह संपूर्ण जगत उस चैतन्य में स्थित होकर कर्मानुसार उसी प्रकार घूमता रहता है, जिस प्रकार जल के भंवर में जल घूमता रहता है। ब्रह्मन, चिन्मय परमात्मा ने ही गदा, चक्र आदि आयुधों से युक्त होकर चतुर्भुज विष्णु रूप से समस्त असुर समूह का उसी प्रकार विनाश कर दिया था, जिस प्रकार वर्षा ऋतु इंद्रधनुष से युक्त मेघ रूप से आतप का विनाश कर देती है। आतप माने धूप। चेतन परमात्मा ने ही वृषभ और चंद्रमा के चिन्हों से युक्त त्रिनेत्र रूप धारण करके गौरी को प्राप्त किया है।
और चेतन परमात्मा ही भगवान विष्णु के नाभि कमल में भ्रमर के समान ध्यान में तल्लीन एवं वेदत्रयी रूपी कमलिनी का महान सरोवर स्वरूप ब्रह्मा जी का रूप धारण करता है। और इसी महाचैतन्य परमात्मा के सकाश से सूर्य, चंद्रमा आदि सब प्रकाशित होते हैं। निर्मल चेतन रूपी चंद्रबिंब में खरगोश की तरह संबंध प्राप्त करके यह जगत में स्थित पदार्थों की शोभा सर्वत्र दिखाई पड़ती है। हे भद्र, सुनो, यद्यपि इस देह रूपी वृक्ष में हाथ, पैर आदि अपने अंग ही शाखाएं हैं और केशों का समूह ही सुंदर लताओं का समूह है, तथापि यह वृक्ष क्या पर्याप्त रूप से चेतन के संबंध के बिना किसी भी तरह शोभित हो सकता है? अर्थात नहीं हो सकता। चराचर पदार्थों का निर्माण करने वाला भी यह चेतन ही है, दूसरा कोई नहीं। इसलिए एकमात्र चेतन ही अपने संकल्प से जगत रूप में प्रकट है। ब्रह्मन, वस्तुतः इस शरीर में दो प्रकार का सर्वभूत स्वरूप चेतन है। एक तो चंचल स्वभाव जीवात्मा और दूसरा निर्विकल्प परम चेतन परमात्मा। द्वासुपर्णा सयुजा सखाया समानं वृक्षं परिषस्वजाते तयोरन्यः पिप्पलं स्वादु अत्ति अन्यो अनश्नन् अभिचाकशीति। वह चेतन परमात्मा ही अपने संकल्प से जीवात्मा के रूप में अपने से भिन्न सा होकर स्थित है। वह चेतन परमात्मा ही अपने संकल्प से आकाश आदि पांच भूतों, शब्द आदि पांच विषयों और प्राणापानादि पांच प्राणों और देश काल के रूप में परिणत होता है। सच्चिदानंद घन, घन माने ठसाठस, सॉलिड, सच्चिदानंद घन ब्रह्म ही नारायण होकर समुद्र में शयन करता है। ब्रह्मा होकर ब्रह्मलोक में ध्यान स्थित रहता है और हिमालय पर्वत पर पार्वती के सहित महादेव जी का रूप धारण करके निवास करता है और वैकुंठ में देवश्रेष्ठ विष्णु का रूप धारण करके रहता है। वह परमात्मा ही सूर्य बनकर दिवस का निर्माण करता है, मेघ बनकर जल बरसाता है, वायु बनकर बहता है। सबका आत्मा सर्वत्र व्यापक एवं अपनी समस्त संकल्प शक्ति के प्रभाव से सर्वस्वरूप होने के कारण वह चिन्मय ब्रह्म जगत रूप हो जाता है। वास्तव में तो वह विज्ञानानंद परमात्मा आकाश से भी बढ़कर निर्मल और सूक्ष्म है। वह परमात्मा जब जहां पर जिस भाव से जिस तरह संकल्प करता है तब वह वहां वैसा ही बन जाता है। वायुर्यमोऽग्निर्वरुणः शशाङ्कः प्रजापतिस्त्वं प्रपितामहश्च। नमो नमस्तेऽस्तु सहस्रकृत्वः पुनश्च भूयोऽपि नमो नमस्ते। नमः पुरस्तादथ पृष्ठतस्ते नमोऽस्तु ते सर्वत एव सर्व। अनन्तवीर्यामितविक्रमस्त्वं सर्वं समाप्नोषि ततोऽसि सर्वः।